नमस्कार दोस्तों एक तरफ चारों शंक्राचारियों ने प्रदानमंती नरिंद्र मोदी के द्वारा राम मंदिर के उधगाटन का विरोध किया है और उन्होंने जाने से मना कर दिया है 22 जंवरी को उदधगाटन समारो है लेकिन शंकराचार्यों ने आमंतर ठुकरा दिया है और उन्हें कहा कर दिया है कि मंदर अभी अधूरा है उसके साथ ही तमाम सवाल उनके द्वारा उठाए गये हैं और ये कह दिया गया है कि मैं राम मंदिर उद्घाटन में शामिल नहीं होगा। जिसके बाद से ही बीजेपी के नेता कारी करता, बीजेपी के समर्थक, मोदी के समर्थक, शंकराचारे पर सवाल खड़ा कर रहे हैं। शंकराचारे के पुराने बयान भी सोशल मीडिया पर वारल हो रहे हैं। एक तरीके से राजनितिक दोश जो है वो रख रहे हैं, इसलिए उस तरीके का बयान भी सामने आ रहा है। जहां पर वो मोदी को हराने की बात कर रहे हैं। अब ऐसे में सवाल एक तरफ शंकराचारे को लेकर खड़ा हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ शुराज सिंग चोहान जो की मदप्रदेश के पूर विसीयम है और बीजेपी हाई कमान ने इस बार विधान सभा चुनाव के बाद जो जीत मिली उसमें शुराज सिंग चोहान को हटा कर मोहन यादो को मुखे मंतरी बना दिया। और तबी से शुराज सिंग चोहान के द्वारा लगया अतार बड़े संकेत दिये जा रहे हैं कि वो नाराज चल रहे हैं और जो सत्ता उनसे छीनी गई है कहीं न कहीं बीजेपी हाई कमान ने गलत किया है। अब ऐसे में शुराज सिंग चोहान का एक बड़ा बयान शंकराचार को लेकर आ गया है। अब आपको उनका बयान सुनाते हैं जिसके बाद से ही इस बात पर चर्चा चल रही है। मैं स्वभा के साली हूँ कि आज आदी गुरू भगवान संक्राचार जी महराज की जन्म भूमी में आया हूँ यहीं उन्होंने जन्म लिया था और यहीं से बे गुरू की खोज में पद्यात्रा करते हुए उमकारिस्वर की ओर लिख ले थे उमकारिस्वर में उनको गुरू मिले थे और वहीं से सन्यास लेके उन्होंने भारत ब्रमन प्रारम भुटिया था आदी गुरू की किरपा आज उनकी जन्म भूमी में आने का स्वभाग की मिला आदी गुरू संक्राचारी जी के कारण ही सांस्कृतिक गुरूप से आज भारत एक है आदी गुरू ने डक्षण से उत्तर पूरफ से पश्चिम सारे भारत को जोड़ने का काम किया आदी गुरू की किरपा ही है कि हमारी संस्कृति जीवनमूल और परंपराएं अक्षोन हैं बची हुई है और आज मुझे अत्यन्त प्रसंदता है कि उमकारिस्वर में यहां उनका जन्मभा कालरी में उमकारिस्वर में उनको गुरू मिले गुरू इस्थान पर उनकी भव्य प्रितिमा स्टेचु आफ वन्नेस बन गया है लेकिन एक ही चेतना समस्त प्राणियों में है आत्मवत सर्म भूतेशू सिया राम में सब जगजानी यह मूल मंत्र है कि हम सब एक हैं और जब एक ही चेतना के अंग है तो हम में भेदभाव कैसा और यहीं से फिर संदेश जाता है संगर्स नहीं समन्वे घरना नहीं प्रेम सान्ती सारे भेदभाव मिड़ जाएं और हम सब मिलके एक रहें और अपने देश को आगे बढ़ाएं और यहीं विचार है जो भौतिकता की अगनी में दगदविस्टव मानवता को सास्वत सान्ती के पथका दिगदर्सन कराएगा पर इसलिए उमकारिस्वर में जहां आदी गुरू को उनके गुरू मिले गुरू भूमी दिख्षा भूमी वहां एकात्म धाम का निर्मान प्रारंब हो रहा है मैंने वो काम प्रारंब किया था लेकिन स्री मोहने अदब जी और कि टीन उस काम को आगे बढ़ाएगी और दुनिया को संदेश देगी सारी बसुदाई एक परिवार है धर्म की जेहो अधर्म का नासो प्राणियों में सद्भावनाब